हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे साउथ अफ्रीका वुमेन और इंडिया वुमेन के बीच में जो मैच खेला जाएगा भाई वुमेन ट्राई सीरीज़ का, इसको डिटेल में कवर करूंगा। एक चीज़ आपको और बताऊं, दोनों टीम्स ऑलरेडी अपना एक मुकाबला यहाँ पे ट्राई सीरीज़ के अंदर खेल चुकी है, जहाँ पे भाई जो फर्स्ट मैच था वो यहाँ पे विन करा था इंडिया वुमेन की टीम ने, ठीक है। और इंडिया वुमेन की जो टीम है, इस अगर ट्राई सीरीज़ की बात कर ले तो अब तक देखो दो मुकाबले खेले और दोनों ही मैच अपने विन कर चुकी है, जबकि साउथ अफ्रीका वुमेन्स जो रहेगी वो तीन मुकाबले खेल चुकी है, जिसमें से दो मैच इन्होंने विन करे और एक मैच में इनका लॉस हुआ है, ठीक है। तो दोनों टीम्स देखा जाएगा काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम्स रहेगी। एक चीज़ आपको बता दूं, ये जो मैच खेला जाएगा बफेलो पार्क ईस्ट लंदन के वैल्यू पे खेला जाएगा और अब तक इस वुमेन ट्राई सीरीज़ के जितने भी मुकाबले खेले गए हैं एक ही वेन्यू यानी कि सेम वेन्यू के ऊपर आपको देखने को मिले होंगे भाई। तो वेन्यू के बारे में ज़्यादा कुछ डिस्कस करने को है नहीं, ठीक है। ऑलरेडी देखो सारे मैचेस पीछे जो मैंने कवर करे वुमेन ट्राई सीरीज़ के, उनमें आपको वेन्यू के स्टैट्स बहुत बढ़िया तरीके से मैंने बताए थे, ठीक है। चार से पाँच मैक्सिमम यहाँ पे मुकाबले खेले गए, ठीक है। इस ट्राई सीरीज़ से पहले अगर बात करूँ तो सिर्फ एक ही मुकाबला इस वेन्यू पे हुआ था जिसके ऊपर आपको ये मैच देखने को मिलेगा। तो वेन्यू के स्टैट्स में यार ज़्यादा चीज़ें डिस्कस करने को है नहीं, लेकिन अपने लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी इस मैच में दोस्तों वो रहेगा कि आप लोग किस प्रकार टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे। देखो दो केस में आप लोग दो प्रकार से टीम बना सकते हो। इंडिया वुमेन पहले बल्लेबाजी करने आएगी तो क्या टीम बनाओगे, सेकंड बल्लेबाजी करने आएगी तो कैसे टीम बनाओगे, वही चीज़ अप्लाई होगी यहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन्स के टीम पे। तो थोड़ा सा फोकस करना, जो चीज़ें आपको बताऊंगा ना उनके ऊपर ध्यान देने वाली चीज़ रहेगी। सबसे पहले तो आपको वीडियो कंप्लीट वॉच करना है, स्किप कहीं पे भी मत करना, क्योंकि किस प्रकार टीम बनाओगे, कौन से प्लेयर किस सिचुएशन में इंपॉर्टेंट रहेंगे, सारा डाटा आपको सारा डिस्कशन करके दूंगा, तो एंड तक वीडियो जरूर वॉच करना। चैनल पर नए हो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आप लोग जरूर ऑन कर लेना। आगे कोई भी वीडियो अपलोड होगी सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलेगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Telegram Channel आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना दोस्तों, लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के comment सेक्शन में मिल जाएगा। कोई भी अपडेट्स होती है तो उसके बाद फाइनल टीम में चेंज करना पड़ेगा आपको, Telegram Channel पर सारी अपडेट मिलेगी। comment सेक्शन में लिंक है दोस्तों, ज़रूर से आप लोग ज्वाइन कर लेना। अब देखो मैच की बात करूँ, सबसे पहले आपको एक चीज़ याद रखनी है, अगर आप लोग एक सेफ टीम बनाना चाहोगे ना तो किस प्रकार बना सकते हो। देखो सेफ टीम बनाने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, सीधा सीधा आप लोग हाई सिलेक्शन प्लेयर अपनी टीम में पिक करोगे, आपकी टीम की रेट हो जाएगी। यासिका भाटिया को पिक करा, एक बार आपको बता दूँ फिर डिफरेंशियल क्या करेंगे वो भी बताऊंगा। मंदाना को पिक करोगे, हरमनप्रीत कौर को पिक कर लिया, यहाँ पे भैया वोलवेट डॉट को पिक करा। ऑलराउंडर सेक्शन दीप्ति को पिक करा, कैप को रखा, ट्राइन को रखा, उसके बाद बॉलिंग सेक्शन मलाबा को रखोगे, गायकवाड़ को रखोगे, राधा यादव को रख लो, यहाँ पे क्लास को रख लो। कुछ नहीं करना पड़ा, ग्यारह प्लेयर की टीम बन गई भाई, ना किसी के स्टैट्स देखने की ज़रूरत पड़ेगी ना कुछ और, ठीक है। और नॉर्मली जो बंदे होंगे ना वो आपको यही टीम चिपकाएंगे, लेकिन आपको क्या करना है, देखो इंडिया वुमेन अगर पहले गेंदबाजी करने आ रही है, आप लोग थोड़ा सा फोकस करना गेंदबाजी डिपार्टमेंट पे। अब तक आपको बता दूं यहाँ पे जिस भी टीम ने पहले बल्लेबाजी करी है भाई वो बढ़िया परफॉर्म करके मैचेस को विन करके गई है। सेकंड बैटिंग वाली टीम ने अब तक उतना बढ़िया परफॉर्म यहाँ पे नहीं किया। लेकिन और दूसरी चीज़ वो रहेगी कि भाई देखो इंडिया वुमेन और साउथ अफ्रीका वुमेन दो ही टीम स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि तीसरी जो टीम है वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स की वो वैसे भी उतना बढ़िया फॉर्म नहीं दिखा पाई, तो भाई दो ही टीम स्ट्रॉन्ग है, अब दोनों में से जो भी जीतेगा बढ़िया परफॉर्म करेगा श्योरली वही आपको मैच को विन करता हुआ दिखेगा। लेकिन 11 प्लेयर का हाई सिलेक्शन अगर आप लोग टीम बनाना चाहोगे तो सीधी आपकी क्रिएट हो जाएगी। लेकिन आप लोग इसमें चेंजेस क्या करोगे, सबसे पहले सुनो, साउथ अफ्रीका वुमेन की जो टीम है, लास्ट मैच भी आपको बोला था कि भाई इनके पास में आठ से नौ बॉलिंग ऑप्शंस अवेलेबल है, तो ये किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। गेंदबाजी में आपको एक बार मैं देखो यहाँ पे बता दूँ कितनी ऑप्शंस है। सबसे पहले मलाबा की ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन क्लास की रहेगी, नीचे आओगे यहाँ पे इस कोने के ऑप्शन रहेगी, तीसरी ऑप्शन नीचे देखोगे यहाँ से कोई बढ़िया ऑप्शन नहीं है। इधर आओगे allrounder section, fourth option cap की रहेगी, ट्राइन की रहेगी फिफ्थ ऑप्शन, नीचे आओगे क्लर्के की रहेगी भाई सिक्स्थ ऑप्शन। और उसके बाद में अगर आप लोग बैटिंग सेक्शन के अंदर आओगे तो यहाँ पे एक बार आपको बता दूँ, और यहाँ पे देखो सेवन्थ ऑप्शन रहेगी भाई शोन लूस की, ठीक है। तो इसके पास में लगभग सात से आठ ऑप्शंस मिलेंगे जो कि गेंदबाजी डाल सकती है, और लगभग हर गेंदबाज ने यहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन की साइड से गेंदबाजी करवाई है। लेकिन इंडिया वुमेन की जो टीम रहेगी इनके पास में अगर आप लोग देखोगे तो वो एक बार आपको बता दूं, मेन इनके जो गेंदबाज, सबसे पहले मेन गेंदबाज की बात करूंगा दीप्ति शर्मा रहेंगी, ठीक है। उसके बाद में वैद्या डी वैद को ट्राई कर सकते हो, लेकिन ये कंप्लीट ओवर करेंगी नहीं करेंगी वो कंफर्म नहीं है, हो सकता है एक दो ओवर बीच में डालने आ जाए, लेकिन श्योरली अपने कंप्लीट चार करेगी भाई मुझे नहीं लगता, ठीक है। इधर आओगे गेंदबाजी सेक्शन में गायकवाड़ इंपॉर्टेंट, राधा यादव इंपॉर्टेंट, ठीक है। इनके तीन से चार ही प्लेयर है जो कि इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है, जो अपने कंप्लीट ओवर कर सकते हैं। लास्ट में शिखा पांडे खेली, चार ओवर कंप्लीट करे, विकेट नहीं मिला था। हो सकता है इस मैच में चेंज करके शिखा को बाहर कर दिया जाए और भाई मेघना या फिर रेणुका ठाकुर में से कोई एक आपको खेलते हुए दिखे तो वो चेंजेज हो सकते हैं। अब देखो ये तो बात हुई दोस्तों ग्यारह प्लेयर की सेफ टीम की, लेकिन भाई इस टीम के साथ में क्या आप लोग सेटिस्फाई हो नहीं हो वो आपको डिसीजन लेना है। अब देखो ध्यान से जो चीज़ें आपको बताऊँगा, सबसे पहली चीज़ यासिका भाटिया जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में एकमात्र आपको बेस्ट ऑप्शन मिलेगी, क्योंकि ओपनिंग करेगी इंडियन टीम की साइड से, दोनों मैचेस में बढ़िया फॉर्म दिखाई है। जैफ्ता की बात करूं, काफ़ी नीचे बैटिंग ऑर्डर है, उस वजह से ज़्यादा प्रेफर नहीं करूंगा, तो एकमात्र safe option Yastika Bhatia, safe खेल लो, डिफरेंशियल खेल लो। विकेट कीपिंग सेक्शन एक ही प्लेयर आपको मिलेगी भाटिया की। बैटिंग सेक्शन में आओगे दोस्तों, यहाँ से देखो सबसे पहले मंदाना कौर और वोलवेडोट, ये तीन तो कॉमन पिक्स है, ठीक है, ये तो आपको बिल्कुल नहीं छेड़नी। नीचे आओगे यहाँ पे लूज को ट्राई करना चाहो कर सकते हो। अब इनकी एक चीज़ ध्यान में रखना, ये भाई बैटिंग तो करेंगी बट भाई गेंदबाजी कितने ओवर डालेंगी वो कंफर्म नहीं है, वो थोड़ा सा संभल के सोचना और फिर टीम बनाना। टी ब्रिट्स जो कि लास्ट मैच हाफ सेंचुरी मार के आई है अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स, काफ़ी बढ़िया खेली थी साउथ अफ्रीका, एक भी विकेट अपने नहीं गंवाई और नब्बे रन का स्कोर इजीली चेज कर दिया था, ठीक है। तो ब्रिट्स के साथ में यूनिक जा सकते हो। यहाँ से आपको बता दूँ हरलीन देओल जो कि भाई सेकंड डाउन पे बैटिंग करने आएंगी, ठीक है। और भाई आपको क्या करना है, यूनिक में ट्राई कर सकते हो, गेंदबाजी कर सकती है बट शायद नहीं करेंगी क्योंकि ऑलरेडी इंडिया वुमेन के पास में विकल्प काफ़ी सारे अवेलेबल हैं। ऑलराउंडर सेक्शन तीन जो कॉमन पिक से ले चुका हूँ ऑलरेडी। अब देखो यहाँ पे डी वैद की ऑप्शन है जो दो से तीन ओवर गेंदबाजी करवा सकती है, ठीक है। बैटिंग आने के चांसेस रहेंगे क्योंकि भाई ये वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स नहीं है, ये मुकाबला जो है इंडिया वुमेन का साउथ अफ्रीका वुमेन के साथ में है। विकेट गिरने की उम्मीद ज़्यादा रहेगी, वैद की बैटिंग भी आ सकती है जो कि बैटिंग में फिर अच्छा परफॉर्म भी कर सकती है। दो से तीन ओवर आपको गेंदबाजी मिल जाएगी तो ट्राई कर सकते हो, ट्वेंटी सेवन परसेंट सिलेक्शन है। उसके बाद एनडी क्लैर के रहेंगी, यूनिक में ट्राई कर लो। लास्ट मैच चार ओवर कंप्लीट करे थे, डिफरेंशियल मैंने ट्राई भी करा था बट भाई इवन इनको डेथ ओवर में भी विकेट नहीं मिले, मेरी किस्मत ख़राब थी कुछ भी कह सकते हो। लेकिन डी क्लेयर के अगेन इंपॉर्टेंट कब भाई, जब साउथ अफ्रीका वुमेन स्पेशली पहले गेंदबाजी करने आएगी श्योरली मैं यहाँ पे डी क्लर्क को टीम में रखूँ, आपको मैं पहले क्लियर कर दूँ, ठीक है। अमनजोत कौर जो कि फर्स्ट मैच बहुत बढ़िया पारी इंडियन वुमेन के लिए खेली, लेकिन सेकंड मैच में बैटिंग नहीं आई क्योंकि स्मृति मंधाना और यहाँ पे हरमनप्रीत कौर दो ऐसी प्लेयर जिन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा था भाई इंडियन टीम की साइड से मैं बात करूँगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी। बाकी गेंदबाजी डिपार्टमेंट में आओगे, मलाबा है, गायकवाड़ है, राधा यादव और क्लास, चार ही मेरे हिसाब से कॉमन पिक्स है, ये चार आप लोगों को ज़रूर रखनी है। इसके अलावा आप लोग देखो ट्राई कर सकते हो, करना चाहो एक हाका खेले तो ट्राई करना, लेकिन देखो जो भी टीम पहले गेंदबाजी करना है ना थोड़ा सा फोकस करना उनके बॉलिंग डिपार्टमेंट पे। अब इंडिया की साइड से स्पेशली अगर बात करूँगा, ये चार प्लेयर जो मैंने पिक करी है ये तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यहाँ से अगर साउथ अफ्रीका की साइड से बात करूँ, वोल्वाडोट रहेगी, कैप रहेगी, ठीक है। नीचे आओगे मलाबा और क्लास, ये चार इंपॉर्टेंट, तो आठ प्लेयर तो ये हो जाएंगे। बाकी इंडिया की साइड से गेंदबाजी डिपार्टमेंट में दोनों में से किसी एक को तो एटलीस्ट आपको लेके चलना ही चलना है, नौ प्लेयर आपके आ जाएंगे। फिर भी आप लोग दो प्लेयर जो रहेंगे वो यूनिक में ट्राई कर पाओगे, किसको करोगे वो आप लोग खुद से सोचना। रोग्रिक्स थर्ड डाउन बैटिंग करेंगे, उतनी बढ़िया फॉर्म में है नहीं, रिस्क ले सकते हो तो टीम में रख लेना, अदरवाइज ड्रॉप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। हरलीन देओल मेरे हिसाब से बहुत अच्छी यूनिक पिक हो सकती है। देखो गेंदबाजी तो मेरे हिसाब से नहीं डालेंगी, बट क्या पता भाई बैटिंग में अच्छा कर दे इस मैच में, तो थोड़ा सा रिस्क उठा सकते हो, ट्राई कर सकते हो हरलीन देओल के साथ में, नो इशू। और कोई मुझे नहीं लगता। देखो मैं यहाँ पे डायरेक्ट क्या करूँगा, अगर यहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन मान लीजिए पहले गेंदबाजी करने आएगी, मैं सीधा यहाँ पे भाई एक प्लेयर हटाऊंगा, यहाँ से देखोगे गायकवाड़ को हटा सकता हूँ, राधा को हटा सकता हूँ, सीधा मैं यहाँ से ट्राई कर लूँगा डी क्लर्के को। उस केस में मैं ज़्यादा फोकस करूँगा साउथ अफ्रीका वुमेंस की गेंदबाजी पे। और अगर इंडिया वुमेन पहले गेंदबाजी करना आएगी, मैं सीधा सा यहाँ पे कोई एक दो प्लेयर ड्रॉप करूँगा सीधा, हो सकता है डी क्लर्क के ट्रायन दोनों को ड्रॉप कर दूँ अपनी टीम से, और फिर इंडिया की साइड से दो एक्स्ट्रा गेंदबाज भी मैं लेके चल सकता हूँ, ठीक है। डिफरेंशियल में अगर बात करूँ, फिर से बता दूँ दोस्तों, डी वैद बहुत अच्छी पिक रहेंगी। उसके बाद में इधर आओगे हरलीन देओल मेरे हिसाब से दूसरी बहुत अच्छी ऑप्शन। इनके अलावा गेंदबाजी सेक्शन में आप लोग ट्राई करना चाहो गायकवाड़ कर सकते हो, और यहाँ पे ऑलरेडी आपको डी क्लर्क के बारे में बता चुका हूँ। अब दोस्तों इससे ज़्यादा आपको कुछ भी ट्राई नहीं करना, ठीक है। अभी ग्यारह प्लेयर की टीम आप लोग हाई सिलेक्शन बेस बना के चलो, कोई इशू नहीं है, चेंजेस करने पड़ेंगे। मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा। मेरा सिर्फ इस वीडियो को बनाने का एकमात्र रीज़न इतना था ताकि आपको समझा सकूँ कि भाई आप लोग किस प्रकार हाई सिलेक्शन टीम बना सकते हो। यूनिक जाना है, किस प्रकार जाओगे, साउथ अफ्रीका वुमेन पहले गेंदबाजी करे क्या सिलेक्शन करोगे, इंडिया वुमेन पहले गेंदबाजी करेगी किस प्रकार टीम का सिलेक्शन करोगे, कौन से प्लेयर्स को रोटेट करोगे अपनी टीम के अंदर। अब मेन चीज़ रहेगी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, वो देखो यहाँ से कैप को, दीप्ति को बहुत सारे बंदे ट्राई करेंगे, क्योंकि देखो वुमेन का मैच है, सबसे बड़ी चीज़ तो ये है, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन पे जितना फोकस करोगे उतना ज़्यादा बेस्ट है। स्मृति मंधाना जो कि लास्ट मैच काफ़ी बढ़िया पारी खेल के गई, हरमनप्रीत कौर ने भी बहुत शानदार पारी खेली थी, वोल्वाडोट लास्ट मैच काफ़ी अच्छे रन करे, टी ब्रिट्स ने भी साउथ अफ्रीका वुमेन की साइड से हाफ सेंचुरी लगाई थी। लेकिन बिल्कुल कॉमनली खेलोगे कैप और यहाँ पे दीप्ति बहुत बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन कैप कितने ओवर डालेगी भाई, श्योर नहीं है, क्योंकि देखो लास्ट मैच भी उन्होंने चार कंप्लीट नहीं डाले थे, क्योंकि साउथ अफ्रीका के पास में लगभग आठ से नौ गेंदबाजी ऑप्शन है, ठीक है। किसी के ओवर ज़रूर कटोंगे, बट ऊपर बैटिंग कर रही है वो प्लस पॉइंट है। हो सकता है गेंदबाजी में कुछ खास ना करे, लेकिन भाई बल्लेबाजी में क्या पता रन्स मार दे, तो आप लोग थोड़ा सा सोचना चाहिए और उसके बाद कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक करना। मेरा जो सजेशन रहेगा मेनली वो रहेगा इन तीन प्लेयर के ऊपर, ठीक है।
मंधाना को भी मैं अभी नहीं सोच रहा हूँ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देने की। लास्ट मैच आई थिंक इन्होंने 67 की तो बहुत बढ़िया पारी खेली थी, बट फिर भी मैं थोड़ा सा फोकस करूँगा इन तीन प्लेयर में से कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करने का, ये आपके लिए ज़्यादा सेफ है। यूनिक में क्या ट्राई करोगे, जो भी team पहले गेंदबाजी करने की किसी भी एक मेन गेंदबाज को भी अपनी team में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में यूनिक ट्राई कर सकते हो, बट वो थोड़ा सा रिस्की भी रहेगा, वुमेन्स का मैच है और भाई वुमेन क्या कर सकती है आपको भी पता है, ठीक है। और कोई अपडेट होंगी दोस्तों टेलीग्राम पे टॉस के बाद आपको मिल जाएंगी। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो भाई लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया team कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी team अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।